कहते थे कि जिस देश में शक्ति का अनादर होता है वह देश शक्ति शाली नहीं हो सकता है और हमारे देश में स्त्री ये शक्ति स्वरूपा है यानि हमारे देश में नहीं स्त्री सब जगें शक्ति स्वरूपा है लेकिन इस देश ने वो समझा था इस देश ने उस प्रकार स स्त्री को माना था जो हम भूल गए थे तो स्वामी वेकानंद कहते थे हमने स्त्री का जो अनादर किया उसके कारण देश की आज यहस्थिती हुई है और फिर से स्त्री को सम्मानित करना है और स्त्री ने भी स्वयम की शक्ति समझते हुए एक विद्या शक्ति के रूप में ज समाच का राष्ट्र का सुष्टी का तो उसकी वह समवर्धन शक्ति वह वो जागरुत करें और इस कार्य में लगाएं इसके लिए समवर्धिनी